इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें सत्र की शुरुआत होने में दो दिन बाकी हैं। ऐसे में खिताब पर कब्जा करने के लिए सभी टीमें जमकर अभ्यास कर रही है। इस बार बीसीसीआई शेड्यूल के मुताबिक कोई भी आईपीएल टीम अपने घरेलू मैदान पर नहीं खेलेगी। आईपीएल 2021 9 अप्रैल से शुरू होकर 30 मई तक चलेगा। इस दौरान सभी आठ टीमों के बीच छप्पन मैच खेले जाएंगे। आइए हम आपको बताते हैं कि आईपीएल में खेले जाने वाले मैचों का लाइव प्रसारण कब, कहां और कैसे देख सकते हैं। इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें सत्र 2021 की शुरुआत 9 अप्रैल से होगी। इस सत्र का पहला मैच रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और मुंबई इंडियंस के बीच चेन्नई में खेला जाएगा। आईपीएल 2021 के मुकाबले भारतीय समयानुसार शाम सात दशमलव तीन शून्य से खेले जाएंगे, लेकिन जिस दिन दो मैच होंगे उस दिन पहले मैच की शुरुआत दोपहर बाद दिन में तीन दशमलव तीन शून्य बजे से होगी। आईपीएल 2021 में 11 दिन डबल हेडर खेले जाएंगे। कोरोना के कहर को देखते हुए इस बार आईपीएल 2021 में सभी मैच सिर्फ छह शहरों में खेले जाएंगे, जिनमें चेन्नई, अहमदाबाद, बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई और कोलकाता शामिल हैं। इनमें से चार शहर ऐसे हैं जहां आईपीएल 2021 के सबसे ज्यादा मुकाबले होंगे। मुंबई में 10, कोलकाता में 10, बेंगलुरु में 10, जबकि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 8 मैच खेले जाएंगे। आईपीएल में खेले जाने वाले सभी मैचों का प्रसारण अधिकार स्टार स्पोर्ट्स के पास है। मैच का सीधा प्रसारण स्टार स्पोर्ट एक एच डी एस डी और स्टार स्पोर्ट्स तीन एच डी एस डी में होगा। इसके अलावा मैच की ऑनलाइन Streaming डिज्नी हॉटस्टार पर उपलब्ध रहेगी। आईपीएल में हमेशा की तरह इस बार भी आठ टीमें भाग ले रही हैं, जिनमें Chennai Super Kings, Sunrisers Hyderabad, Punjab Kings, Mumbai Indians, Rajasthan Royals, Royal Challengers Bangalore, Delhi Capitals और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीमें शामिल हैं।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.